नमस्कार दोस्तों, मैं Shailesh Yadav आप सबका आपके YouTube channel S A PTHSHALA CORNER में स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले आप सबको रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज की क्लास हमारी सबसे स्पेशल क्लास रहेगी। आज की क्लास जितने भी संडे, आज की क्लास का अर्थ क्या, संडे को, जब भी संडे को क्लास रहेगी तो आप में को उस टॉपिक से जो पीछे टॉपिक पढ़ाया गया उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं, उस क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो, चाहे सीएचएसएल हो, चाहे आपका C TET हो, चाहे UP TET हो, चाहे यूपी पुलिस हो, चाहे यूपी पुलिस एसआई हो, जितने भी क्वेश्चन उस टॉपिक से रिलेटेड होंगे उसमें से लगभग 10 से 20 क्वेश्चन, अगर टाइम रहेगा तो 30 क्वेश्चन, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन कराए जाएंगे। तो सबसे पहले आज की क्लास में तो 10 ही क्वेश्चन रहेंगे, आगे की क्लास में प्रयास रहेगा आपको और ज़्यादा क्वेश्चन कराया जाए तो और कम टाइम में। जैसे कि अभी तो शुरुआत है तो आपको समझाना पड़ेगा तो टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन जब आप समझ जाएंगे एक बार तो आप लगाएंगे तो आपको क्वेश्चन बहुत ही आसान लगेगा, विद इन सेकेंड उसको लगाएंगे। तो मेरा प्रयास ये रहेगा कि आपको क्वेश्चन को समझाना है, कैसे समझाना है, आपको किस तरीके से समझ में आ रहा है। अगर मेरे समझाने से नहीं समझ में आ रहा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए कि सर मुझे यहाँ इस क्वेश्चन में दिक्कत हो रही, नहीं समझ में आ रहा, आप जिस तरीके से समझाए उस तरीके से नहीं। तो मैं प्रयास करूँगा आपको और भी उसका और भी आसान तरीका, जिस तरीके से आपको समझ में आए उस तरीके से समझाया जाएगा। तो प्रयास हमेशा मेरा रहेगा यही कि आपको हर एक क्वेश्चन आए, जो भी एग्जाम में क्वेश्चन है, तो जब तक आप एग्जाम का क्वेश्चन फेस नहीं करेंगे तब तक आप चाहे जितना पढ़ते रहें समझ नहीं पाएंगे कि हम क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं। आज जितने भी क्वेश्चन रहेंगे सारे एग्जाम बेस्ड रहेंगे, सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन रहेंगे, तो आपको समझ में आएगा जो हमने पीछे पढ़ा है उसका कुछ ना कुछ बेनिफिट हमको एग्जाम में उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, तो हमको वो क्वेश्चन लगाना है तो वो हमको समझ में आएगा। तो आप कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, इत्मीनान से बैठ जाइए और क्वेश्चन को आगे हम शुरुआत करते हैं। तो आज के हम पहले क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। आज 10 क्वेश्चन रहेगा, फिर अगले संडे से क्वेश्चन को देखेंगे, बढ़ाया जाएगा टाइम। अभी तो टाइम थोड़ा कम है और आपको थोड़ा टाइम थोड़ा शॉर्ट में समझाना, शॉर्ट टाइम में ज़्यादा टाइम देंगे तो आप बोर होने लगते हैं। क्या होता है कि जब पढ़ने पढ़ते पढ़ते आधा घंटा एक घंटा हुआ नहीं, आप बोरियत आपको लगने लगेगी कि सर अभी पूरा नहीं हुआ, अभी इतना टाइम हुआ, अभी 10 क्वेश्चन नहीं हुआ। लेकिन वो 10 क्वेश्चन आपको समझाने के लिए इतना टाइम लगता है। अगर लगाना हो तो वो क्वेश्चन दसों क्वेश्चन तो 5 मिनट में आपका हल हो जाएगा। अगर खुद लगाना हो, केवल लगाना ही हो, आपको समझाना ना हो तो 5 मिनट में उसका आंसर आ जाएगा सारे दसों क्वेश्चन का लगभग, और उसके अंदर ही आ जाएगा। लेकिन आपको समझाना भी है तो उसका क्वेश्चन का थोड़ा हर एक पॉइंट देख के आपको समझाया जा, जाएगा। तो प्रयास यही रहेगा कि आपको हर एक क्वेश्चन आए। तो हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन जो आपके लिए आया है ये हमारे एसएससी सीजीएल में आया, ट्रायल वन में आया हुआ है।
तो हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन देखिए स्लाइड पे आपके आ रहा है, उसमें क्या लिखा हुआ है, हमको निम्नलिखित लिखा हुआ, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ण वर्ग का इकाई का अंक नहीं है। कुछ ऑप्शन दिए हुए उसमें से हमको ढूंढना है कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं है। तो ये क्वेश्चन देख के बताने वाला है, लेकिन इसको हम फिर हल करेंगे, कैसे हम जानेंगे कि वो नहीं है। तो इसको हम इसमें ऑप्शन में क्या दिया हुआ, फोर दिया हुआ, सिक्स दिया हुआ, एट दिया हुआ, नाइन दिया हुआ। तो आप सब सोचिए क्या हो सकता है और कैसे हम इसको लगाएंगे। अगर हमको नहीं आता तो हम कैसे लगाएंगे। तो इसका आंसर होगा सी, आठ। तो कैसे लगाएंगे, जैसे कि देखिए इकाई के स्थान पर कौन कौन सी संख्याएं होती हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और हमारा जीरो। इकाई के स्थान पे ये संख्या है, ये दस अंक जो है हमारा इकाई के स्थान पे होगा। तो हम करते क्या, इसमें क्या दिया हुआ, पूर्ण वर्ग करने पे, तो जब हम एक का वर्ग करेंगे तो एक ही आएगा इकाई के स्थान पे, दो का वर्ग करेंगे तो चार आएगा, तीन का वर्ग करेंगे तो नौ आएगा, चार का वर्ग करेंगे सोलह का छः आएगा, पाँच का वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, पाँच ही आएगा, छः का वर्ग करेंगे तो छः आएगा, सात का वर्ग करेंगे तो नौ आएगा, आठ का वर्ग करेंगे चार आएगा, नौ का वर्ग करेंगे एक आएगा, जीरो जीरो ही आएगा। जब हम इकाई के स्थान पे जीरो उसका वर्ग करते हैं तो जीरो ही आता है। लेकिन अगर जीरो की घात केवल हम जीरो पे वर्ग करते हैं तो उसके घात वो जीरो ही आता है। तो हम आगे बढ़ेंगे, ये इतनी चीज़ें हो गई। अब देखिए कोई भी इकाई का स्थान हो उस पर यही चीज़ें हमेशा यही अंक, यही दस अंक आएंगे। तो हम करते क्या हैं, इकाई का देखिए कौन कौन सी संख्या इसमें नहीं है, हाँ, अंक हमारे यही इन्हीं दसों अंकों से मिलके जो है संख्याएं बनती हैं। तो इसमें देखें कौन कौन से अंक ऐसे हैं नहीं हैं जो जो है हमको, तो इसमें आपका एक है, चार है, पाँच है, छः है। देखिए यहाँ पे एक है, दो है, नहीं दो नहीं है, और क्या है, तीन, तीन भी नहीं है, चार है, पाँच है, छः है, हमारा सात भी नहीं है और आठ भी नहीं है, नौ है और जीरो है। इस चीज़ को हम देखेंगे क्या ये चार अंक हमारे तीन, दो, तीन, सात और आठ, यह अंक जो है किसी संख्या के पूर्ण वर्ग में नहीं है। अगर पूर्ण वर्ग होता तो उसके इकाई के स्थान पे ये संख्या नहीं है। तो हम क्या कह सकते हैं, हमारे ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ था, आठ दिया हुआ था, तो हमारा ऑप्शन क्या आठ सही हो जाएगा। इसको नोट करके हम लिख लेंगे, नोट आप सब लोग बनाइए, दो, तीन, सात, आठ।
यह अंक किसी भी संख्या के पूर्ण वर्ग के इकाई अंक नहीं होते हैं। अर्थात अर्थात हम क्या कह सकते हैं, अगर किसी भी संख्या के, किसी भी संख्या के, या हम कह सकते हैं किसी भी संख्या के इकाई के स्थान पे अगर दो, तीन, सात और आठ आया है तो वह संख्याएँ पूर्ण वर्ग नहीं होंगी। क्या? किसी भी संख्या, इसको हम लोग लिख लेंगे, क्या लिखेंगे, किसी भी संख्या के इकाई के स्थान पे यदि दो, तीन, सात, आठ है तो वह संख्याएँ पूर्ण वर्ग नहीं होंगी। तो इससे हमको दो चीज़ें सीखने को मिली। एक तो इस टाइप के क्वेश्चन आएँगे तो लगा लेंगे। अगर हमको कोई वर्ग दिया हुआ है, कोई भी संख्या दिया उसका वर्गमूल निकालना हो तो अगर उसके इकाई के स्थान पे दो, तीन, सात और आठ आया हो, इन चारों में से कोई भी अंक आया हो तो वह संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होती है, तो उसका वर्गमूल हम दशमलव में निकालेंगे। तो इस प्रकार से हमारा पहला क्वेश्चन था। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे चलेंगे। इसको आप सब नोट कर लीजिए ये चीज़ें और कैसे आए ये बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोग समझे हैं। आप लोग प्रयास करिए कि जितनी चीज़ें मैं नोट करके लिखा रहा हूँ इसको तो ज़रूर ही लिखिए, और क्वेश्चन बराबर संडे के दिन वाला जो क्वेश्चन है इसको नोट बनाते रहिए, बाकी और जो आप लिख रहे हैं उसको लिखते रहिए। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, ये भी हमारा इकाई के स्थान पे, ये भी हमारा ऐसा क्वेश्चन है जिसमें हमको इकाई का अंक ज्ञात करना है। यह भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। इसमें आप देखिए क्या क्या दिया हुआ है, four nine two three seven into three nine nine five into seven three eight into eight three into nine. इसमें हमारा इकाई का अंक पूछा हुआ है। इकाई का अंक ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ देखिए, जीरो दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ, फाइव और सिक्स। तो हम इसमें क्या ज्ञात करना है, इकाई का अंक, इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो हम करते क्या है, सबका इकाई का अंक ले लेते हैं, जितनी भी संख्याएं हैं उनमें सबका हम क्या करते हैं, इकाई का अंक ज्ञात ज्ञात सात पाँच आठ तीन नौ, इन सबका आपस में गुणा कर लेते हैं। तो सात गुणे पाँच गुणे आठ गुणे तीन नौ, इनका आपस में हम गुणा कर लेंगे, जो इकाई के स्थान पे अंक आएगा वही लिख लेंगे। लेकिन ध्यान दीजिए, हम पहले उन संख्याओं का गुणा करेंगे कहीं से इसको अगर जीरो आ रहा है, जैसे सात पच्चे पैंतीस के पाँच आ रहा है, जीरो नहीं आ रहा, आठ पच्चे चालीस, इन दोनों का गुणा करने के बाद जीरो आ गया। अगर किसी भी गुणन गुणन संक्रिया में हमको इकाई के स्थान पर, इकाई के स्थान पर जो भी संख्या, जो भी अंक उनका गुणा करने के बाद जीरो आ रहा है, तो कितनी भी संख्या क्या ना हो, यहाँ पे अगर आप आठ सात पाँच कुछ भी करते हैं, अगर एक बार जीरो आ गया तो उसके इकाई का अंक सदैव जीरो होगा, आगे करने की जरूरत ही नहीं। देखिए किस, क्योंकि जीरो में हम किसी भी संख्या से गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा, तो उसके इकाई का अंक क्या हो जाएगा, सदैव जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से हम दूसरा क्वेश्चन करते हैं। तो अभी तो मैं आपको बता रहा हूँ तब इतना टाइम लग रहा है, नहीं जब आपको ये चीज़ें पता होंगी तो क्या करेंगे, सात पच्चीस पैंतीस, पैंतीस पाँच, जीरो बज पाँच बचा पाँच अट्ठे चालीस, जीरो, तुरंत आंसर लगाएंगे, विद इन सेकेंड इसका आंसर आएगा। तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन हो गया। अब हम, ये कौन सा क्वेश्चन था, दूसरा। अब हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए नीचे दिया हुआ तीसरा क्वेश्चन, पाँच से विभाजित तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग, जो संख्याएं पाँच से विभाजित तो उनमें तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग पच्चीस है, उसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? क्या पूछा है, पाँच से विभाजित तीन क्रमागत पूछा है। तो अगर हम एक को यक्स मानते हैं, एक पहली संख्या एक्स मानते हैं, दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पाँच हो जाएगी, तीसरी संख्या क्या हो जाएगी, सॉरी एक्स प्लस टेन। या तो हम इसको मानेंगे, नहीं तो अगर हमको तीन संख्याएं दी हुई हैं उसको मानना होता सबसे पहले क्या मानते हैं हम, एक्स मान लेंगे, उसके पहले एक्स माइनस फाइव मान लेंगे, एक्स प्लस फाइव मान लेंगे। ये चीज़ें हमको आसान बना देती हैं। हम दोनों तरीके से देखेंगे, आएगा आंसर सेम ही आएगा। अगर हम पहले इसमें रखते हैं तो क्या आएगा, यक्स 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 सबको जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद क्या दिया हुआ, योग दो सौ पच्चीस दिया हुआ है, तो यक्स प्लस यक्स प्लस पाँच प्लस यक्स प्लस दस बराबर दो सौ पच्चीस। अब ये कितना हो जाएगा, दस पाँच पंद्रह, ये कितना हो जाएगा थ्री यक्स बराबर दो सौ पच्चीस हमारा हो गया। और दस पाँच पंद्रह इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा पंद्रह, तो ये हमारा थ्री एक्स हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो जीरो हो गया, दो में से एक जाए एक, यहाँ पे दो सौ दस हो गया। इसको डिवाइड करेंगे सात, सत्तर आ गया, एक्स का मान सत्तर आ गया। तो सबसे बड़ी संख्या पूछा है तो सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, एक्स प्लस सत्तर प्लस दस कितना हो जाएगा हमारा, अस्सी हो जाएगा आंसर। अब इसमें देखते हैं, इसमें लगाएंगे क्या करेंगे, इसमें लगाने का अर्थ सीधे हो गया, ये कितना दो सौ पच्चीस दिया हुआ है, ये जोड़ने के बाद ये कट जाएगा, बचेगा कितना थ्री एक्स बचेगा। अब इसको हम काट देंगे, तीन से तीन सत्ते इक्कीस, बचा कितना पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह। ये हमारी बीच वाली संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या कितना, पाँच जोड़ देंगे, अस्सी। इस प्रकार से हम क्वेश्चन लगाते हैं, चाहे इसको मानिए चाहे इसको मानिए। इसको करेंगे तो हमको यहाँ लेकर घटाना नहीं पड़ेगा, सीधे कट जाएगा, तो एक्स का मान निकल जाएगा। तो अधिकतर क्वेश्चन में हम इसी को प्रेफर करते हैं, हमारा लगाने में आसानी होती है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, तीन क्वेश्चन हो गए हैं, आगे के क्वेश्चन देखेंगे। जिन्होंने क्वेश्चन को नहीं लगाया हो वो वीडियो रोक के एक बार उसको लगा लीजिए, नहीं समझ में आए तो कहीं तो उसको पूछिए। चौथा क्वेश्चन देखेंगे। चौथे क्वेश्चन में हमारा क्या दिया हुआ है, देखिए चौथा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दो, क्या क्या दिया हुआ है, दो पाँच जीरो छः आठ। अंकों से बनने वाली पांच अंक की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा। अंकों की पुनरावृत्ति अनुमत नहीं है, मतलब अंकों के हम पुनरावृत्ति नहीं कर सकते, इनसे मिला के पांच अंकों की संख्या बनानी है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी। तो सबसे बड़ी बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे बड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, सबसे बड़ी संख्या आठ। बड़ी संख्या अगर हमको बनानी हो तो क्या करेंगे, आठ, आठ से छोटी क्या है, छः है, तो उससे छोटी पाँच है, उससे छोटी दो है, फिर सॉरी दो है, फिर जीरो। इस प्रकार से हमारी सबसे बड़ी संख्या बन गई। लेकिन छोटी संख्या देखते हैं, छोटी संख्या हम देखते हैं, छोटी संख्या सबसे छोटी संख्या क्या है, जीरो है। लेकिन अगर हम देखें, अगर हम जीरो पहले लगा देते हैं तो बची हुई संख्या चार संख्या है, तो वो चार संख्या जीरो पहले उसकी कोई काउंटिंग नहीं होती, तो चार संख्या हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम शुरुआत क्या करेंगे, अगर बीच में कहीं जीरो है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर बीच में कहीं जीरो है संख्या में तो वह संख्या हमारी सबसे पहले क्या है, जीरो से जो पहले नंबर पर बड़ी उसको ले लेंगे। तो जीरो से तुरंत जस्ट बड़ी क्या है, दो है, तो हम क्या करेंगे, दो ले लेंगे, फिर उसके आगे फिर जीरो तुरंत लिख देंगे। ये नहीं कि जीरो लास्ट में लिखेंगे तो वो बड़ी संख्या हो जाएगी, आगे जीरो लिख लेंगे। अब हम छोटे से बढ़ते, पाँच आया, फिर छः आया, फिर आठ, ये हमारी सबसे छोटी संख्या है। और सबसे बड़ी संख्या क्या हमारी, ये है। तो इसमें क्या दिया हुआ है, इसका क्या ज्ञात करना है हमको, अंतर ज्ञात करना है, इसका अंतर ज्ञात करना है। तो हम इसको यहीं पे घटा लेते हैं, क्या हो जाएगा, यहाँ एक दस, दस में से आठ जाए दो जाएगा, यहाँ ग्यारह, ग्यारह में से छः जाए पाँच आएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच चार, चार हो जाएगा, चार यहाँ सात चौदह, चौदह में से पाँच जाए नौ हो जाएगा, और यहाँ पे छः है, छः में से छः क्या एक यहाँ पे हासिल किया है तो पाँच छः हो जाएगा, पाँच पे से जीरो जाए पाँच, छः, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को लगाते हैं। अब आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सिंपल सा, देखिए आप सब क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। चार कथन है, उसमें से एक कथन ऐसा है जो हमारा गलत है। कहीं ध्यान से आप भूले नहीं भूले, जहां आप नहीं भूले क्वेश्चन में देखे क्वेश्चन को नहीं, आप ध्यान नहीं दिए तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि इसमें चार सही है, किसी एक को सही देखे लगाए आगे बढ़े और घर पे आ गए हम, देखे कि हाँ हमारा क्वेश्चन तो हम सही किए, लेकिन जब आंसर आता है तो पता चलता है हमने यहाँ पे गलती की है। तो हमेशा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए उसको, और उसके बाद देखिए क्या दिया हुआ है। तो इसमें क्या दिया है, नहीं है, सही नहीं है। तो पहला क्या है, ए नंबर पे, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक वास्तविक संख्या है। हमने आपको प्राकृतिक संख्या भी बताई है और वास्तविक संख्या भी बताई है। तो प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक वास्तविक संख्या सही है, यह क्या है, सही है हमारा। दूसरे नंबर पे, प्रत्येक वास्तविक संख्या एक प्रमेय संख्या है। क्या सभी वास्तविक संख्या प्रमेय संख्याएं हैं? क्या सभी वास्तविक संख्याएं प्रमेय संख्याएं हैं? नहीं, सभी वास्तविक संख्याएं प्रमेय संख्याएं नहीं हैं। तो ये हमारा गलत है, क्योंकि जितनी भी वास्तविक संख्याएं होती हैं उसके अंतर्गत क्या होता है, पूर्णांक होता है, परिमेय संख्या होती है, अपरिमेय संख्या भी होती है। तो इसका अर्थ क्या है कि सभी प्राकृतिक संख्याएं, सभी वास्तविक संख्याएं एक प्रमेय संख्या है। प्रत्येक वास्तविक संख्या प्रमेय संख्या नहीं होती है। इस चीज़ को आप लोग समझिए। क्या जो हमारी अपरिमेय संख्या है क्या वह भी परिमेय संख्या होगी? नहीं, अगर अपरिमेय संख्या है तब भी तो वो वास्तविक संख्या है, लेकिन वह क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी, परिमेय संख्या नहीं होगी। तीसरे में दिया हुआ है, ये तो बी सही है, लेकिन आगे भी हम चेक कर लेते हैं। तीसरा क्या दिया हुआ है, प्रत्येक पूर्णांक एक प्रमेय संख्या है। प्रत्येक पूर्णांक एक प्रमेय संख्या है, हाँ, प्रत्येक पूर्णांक प्रमेय संख्या होती है। प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्णांक है, हाँ, सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, पूर्णांक होती हैं। तो इस प्रकार से हमारा हो गया। आगे हम पांच क्वेश्चन हो गए। ये हमारा कौन सा है, छठवां क्वेश्चन। छठवां क्वेश्चन हम देखेंगे। छठवें क्वेश्चन में क्या है, देखिए, एक कक्षा में छात्रों की संख्या 20% से बढ़ के छाछठ प्रतिशत हो जाती है। कितने से? 20% बढ़ी है तो कितना हो गया, ये छाछठ हो गया। अगर संख्या 20% बढ़ी है तो क्या हो गया, छाछठ हो गया। तो 20 पहले संख्या कितनी रही होगी, 100%। ये हमने आपको बताया, पहले संख्या कितनी होती है, 100%। जो मेन संख्या होती है कितनी होती है, 100%। 100% में 20% जुड़ जाएंगे, ये हमारा टोटल कितना हो जाएगा, छाछठ। तो हमको पहले शुरुआत संख्या ये कितना हो जाएगा, 120% बराबर छाछठ है। तो हमको कितना निकालना है, 100%।
सौ प्रतिशत का मान निकालना, सौ प्रतिशत तो यहाँ छाछठ बटे एक सौ बीस गुणे सौ कर देंगे। अब हम इसको यहाँ से काट देंगे, छः से, सॉरी छः से इसको काटेंगे दो बार जाएगा ग्यारह, इसको काटेंगे पाँच हो जाएगा, कितना आ जाएगा पचपन। यही हमारा क्या है आंसर है। ये हमारा शॉर्ट फार्मूला था। अगर लॉन्ग में जाएंगे तो सबसे पहले हम क्या मानेंगे, सौ माना संख्या बराबर यक्स है, संख्या यक्स मानेंगे, फिर यक्स का बीस परसेंट निकालेंगे, यक्स प्लस यक्स का बीस परसेंट बराबर छाछठ होगा, फिर उस समीकरण को हल करके हम आंसर निकालेंगे। लेकिन जब हम हंड्रेड परसेंट सौ परसेंट इसको मान के हम लगाते हैं तो क्या होता है, हमारा मान तुरंत निकल जाता है विद इन सेकंड। आप ये तो मैं आपको बता रहा हूँ, तब आपको अगर निकालना हो पता है तो आपको अगर निकालना ये चीज़ें तो आप सेकेंडों में इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा छठवां क्वेश्चन था। अब हम सातवां क्वेश्चन देखेंगे। छः क्वेश्चन तक आप लोगों ने बहुत इसी प्रकार से अब बने, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी है। ये इन सब क्वेश्चन से क्या होता है, हमारा बेसिक जो होता है वो दोबारा उस रिवाइज हो जाता है, तो वो हमारा मजबूत हो जाता है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि नहीं, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए और कितने सिंपल सिंपल ये आप देख रहे हैं। हम सातवें नंबर पे क्वेश्चन पे चलते हैं। सातवां क्वेश्चन क्या है देखिए ध्यान से। ऐसी तीन क्रमिक संख्याएं, फिर कौन सी तीन क्रमिक संख्याएं, क्रम से संख्याएं, जिसमें पहली संख्या का दो गुना, दूसरी संख्या का तीन गुना और तीसरी संख्या का चार गुना जोड़ने पर एक सौ इक्यानवे हो जाते हैं। अगर हम संख्या को यक्स मानेंगे तो दूसरी संख्या यक्स प्लस वन हो जाएगी, तीसरी संख्या यक्स प्लस टू हो जाएगी। तो हमको कहा क्या गया इसमें, कहा क्या, पहली संख्या का दो गुना, इसका दो गुना कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस, सबका जोड़ ही दिया हुआ है देखिए लास्ट में जोड़ने पर, दूसरी संख्या का तीन गुना, इसका तीन गुना, तो इसमें थ्री से गुणा कर देंगे, जैसा कहा है वैसा करते जाएंगे, आगे आंसर अपने आप आ जाएगा। प्लस इसका क्या करेंगे, इसका हम चार गुना करना है, कितना चार गुना। तो हम देखेंगे क्या इनका योग कितना दिया हुआ है एक सौ इक्यानवे। तो हम सबको एक बार गुणा कर लेंगे, ये टू एक्स हो जाएगा plus three x plus three, इसका इसमें गुणा होगा फोर एक्स प्लस चार दूनी आठ, वन नाइन्टी वन हो जाएगा। जो एक्स एक्स उसको जोड़ लेंगे, three plus two five plus four nine x equal to, यहाँ पे इसको जोड़ेंगे इधर माइनस कर देंगे, आठ और तीन ग्यारह होता है, ग्यारह घटा देंगे, एक सौ इक्यानवे माइनस ग्यारह, कितना हो जाएगा हमारा, आठ तीन ग्यारह, ये जीरो हो जाएगा, आठ हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो गया। ये नाइन एक्स, इससे इससे कट जाएगा, ये ट्वेंटी हो जाएगा। एक्स का मान हमारा कितना हो जाएगा बीस। जब एक्स का मान बीस हो जाएगा, एक्स प्लस वन कितना हो जाएगा, क्या पूछा है, तो तीनों संख्याएं पूछा हुआ भैया, बीस हो गया, एक्स प्लस वन, बीस प्लस एक इक्कीस हो गया, फिर बाईस हो गया। ये हमारी क्या होगी संख्याएं। इस प्रकार से जैसे क्वेश्चन में दिया उसी प्रकार से हम लगाते जाएंगे और आंसर आता जाएगा। अब हमारा सातवां हो गया, अब आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं। आठवें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा। आठवें क्वेश्चन में किसी संख्या को किसी संख्या में इक्कीस जोड़ा जाए तो वह अपनी तिगुनी संख्या से सात कम हो जाती है। किसी संख्या में इक्कीस जोड़, माना संख्या यक्स है, उस संख्या में कितना जोड़ा गया है इक्कीस, यक्स प्लस इक्कीस, सेम हम प्रश्न के अनुसार चलेंगे, यक्स प्लस एक्स इक्कीस जोड़ा गया तो वह अपनी तिगुनी संख्या से सात कम है, तो यह अपनी थ्री एक्स माइनस सेवन इतने के बराबर है। तो वह संख्या यक्स का मान पूछा है, तो यक्स प्लस इक्कीस बराबर थ्री, ये सात इधर जाएगा तो यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये अट्ठाईस हो जाएगा, ये इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा चौदह। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन में कितना दिया हुआ है चौदह दिया हुआ है। ये हमारा आठवां क्वेश्चन। अब नौवें क्वेश्चन पे चलते हैं। नौवें क्वेश्चन में दिया क्या है, देखिए दो संख्याओं का योगफल कितना है पाँच सौ बीस है, यदि उनमें से बड़ी संख्या को चार परसेंट कम कर दिया जाए और छोटी संख्या को बारह परसेंट बढ़ा दिया जाए तो प्राप्त संख्याएं एक समान होंगी। क्या कह रहा है, अगर मान लेते हैं, माना छोटी संख्या बराबर यक्स, बड़ी संख्या बराबर वाई मान लेते हैं, तो क्या कह रहा है यक्स प्लस वाई बराबर पाँच सौ बीस, ये समीकरण नंबर वन हो गया। दूसरा नंबर क्या कह रहा है हम सबको, जो छोटी संख्या है उसका एक सौ बारह प्रतिशत, उसका बारह प्रतिशत अधिक का क्या अर्थ होता है, जैसे इसको और सौ प्लस बारह प्रतिशत बराबर किसका कह रहा, बड़ी संख्या वाई का सौ माइनस चार प्रतिशत।
तो प्रतिशत प्रतिशत से हम काट देंगे, सौ का कोई वही नहीं है, बटे सौ कर दीजिए कट जाएगा। बचा कितना, यक्स का सौ, यक्स का एक सौ बारह, तो यक्स गुणे एक सौ बारह बचा बराबर वाई गुणे नाइन्टी सिक्स बचा, ये चीज़ बचा। अब इसका इसका यक्स का मान हम निकालेंगे, यक्स बराबर नाइन्टी सिक्स वाई एक सौ बारह, तो यक्स के स्थान पे हम मान रख देंगे, क्या रखेंगे, छियानवे वाई प्लस वाई, सॉरी हमको क्या निकालना है, हमको जो संख्या निकालना है, जैसे हम इसी को और एक तरीके से लिख सकते हैं, y बराबर एक सौ बारह यक्स बटे नाइन्टी सिक्स। क्योंकि हमको यक्स का मान निकालना है तो अभी हम इससे अगर इससे लगाएंगे तो हम सबसे पहले y का मान निकालेंगे तब यक्स का, इससे लगाएंगे तो हमारा यक्स का मान पहले निकलेगा, तो यक्स का मान निकलेगा तो इस समीकरण पे हम रख देंगे y का मान, तो यक्स प्लस एक सौ बारह यक्स बटे नाइन्टी सिक्स पाँच सौ बीस, ये हमारा दिया हुआ है। हम क्या करेंगे, एलसीएम लेके गुणा करेंगे, छियानवे एक्स प्लस एक सौ बारह एक्स बराबर पाँच सौ बीस गुणे छियानवे, इस चीज़ का डायरेक्टली यहाँ पे हम गुणा कर देते हैं। तो यक्स का मान हम निकालेंगे, यक्स का मान कितना निकलेगा, एक सौ बारह प्लस छियानवे दो सौ आठ, देखिए छः दो आठ नौ एक दस के जीरो दो, यक्स बराबर हमारा कितना हो गया, ये हमारा हो गया। तो इसको हम सॉल्व करके कितना यक्स का मान निकालेंगे, पाँच सौ बीस गुणे छियानवे बटे दो सौ आठ, जितना भी आएगा इसका आंसर लगा निकाल के लगा लेंगे। अब बचा क्या हमारा, एक क्वेश्चन और बचा हुआ, कौन सा, दसवां क्वेश्चन, एक क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है जो बचा हुआ है, इसको लगाएंगे दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन में क्या दिया हुआ देखिए, यक्स तथा वाई एक संख्या कितनी है, तीन चार सात यक्स वाई के दो अंक इस प्रकार हैं कि संख्या अस्सी से पूर्णतः विभाजित है। संख्या किससे विभाजित है, अस्सी से। देखिए ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले पहली बात, सबसे पहले अगर अंक के लास्ट में जीरो है तो यहाँ पे y के स्थान पे जीरो के अलावा कोई और संख्या हो ही नहीं सकती, ये चीज़ हम ध्यान देंगे। तो y हमारा डेफिनेटली कितना हो गया, जीरो हो गया। अब बची हमारी x की बात, तो हम क्या करेंगे, आठ से डिवाइड कर देंगे। आठ से डिवाइडेशन में क्या पढ़े थे हम, हमने क्या देखा था, लास्ट तीन अंक, अगर लास्ट तीनों अंक कितने से, आठ से विभाजित हो जाते हैं तो वह संख्या किससे विभाजित होगी, आठ से विभाजित होगी। तो कितना है, सात यक्स और जीरो, वाई का मान तो निकल गया, इसको हम आठ से विभाजित करेंगे, तो आठ एक नौ आठ, वन, यक्स कब बचा, यक्स के स्थान पे हम कितना रख दें कि जो है यह विभाजित हो जाए। तो ध्यान दीजिए, अगर हम यहाँ पे यक्स के स्थान पे एक रखते हैं तो कितना आएगा, यहाँ पे अगर हम एक रखते हैं तो एक रखेंगे तो एक रखेंगे तो कितना आएगा, और ऑप्शन देख लेंगे, ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ है, हमारा दो दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, छः दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम दो रख के देखते हैं, दो रखेंगे, अगर हम यहाँ पे दो रखेंगे तो देखेंगे आठ एक नौ आठ, बचेगा कितना चार, आठ पच्चे चालीस, ये विभाजित हो रहा। अगर इस तरीके से आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप टोटल में भाग दे दीजिए, थ्री फोर सेवन यक्स जीरो कर दीजिए। अब इसको आठ से भाग कर दीजिए, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, यहाँ पे कितना बचेगा दो सात, सात त्रिक आठ त्रिक चौबीस। अब तीन, ये तो जीरो लास्ट में जीरो उतर जाएगा, ये तो आगे यहाँ पे कौन सी ऐसी संख्या है जो तीन, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पच्चे चालीस, आठ आगे जा रहे हैं तो चालीस हो जा रहा है, तो यहाँ पे चार होना चाहिए, नहीं यहाँ पे क्या होगा दो होगा, आठ चौक बत्तीस कट जाएगा, जीरो उतर जाएगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे लास्ट में दो हो जाएगा। ये ऐसे ज्ञात कर लेंगे। इस प्रकार हम लोगों ने आज दस क्वेश्चन सीखे हैं। इन दसों क्वेश्चन में कुछ चीज़ें डिफरेंट थी जो आपने पहले नहीं पढ़ी होंगी, तो उन सब चीज़ों को आप सब ध्यान से उसको नोट कर लीजिए। जहां आपको आज क्लास में जहां भी नहीं समझ में आ रहा उसको आप या तो मेरे व्हाट्सएप पे या तो कमेंट बॉक्स में वो क्वेश्चन नंबर हमको बताइए कि आपको ये नहीं आ रहा सर, मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही, ये क्वेश्चन में हमको समझ में नहीं आ रहा, तो हम आपको वो क्वेश्चन अगली क्लास में या तो फिर संडे को इस क्वेश्चन को, पिछले क्वेश्चन को बताऊंगा, उसके बाद फिर आगे बढ़ूंगा। तो एक बार फिर सब आप सबको रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। इसी के साथ आज की क्लास को समाप्त करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।